deled 2019 बैच और अन्य बैचेज के जो बैक पेपर हैं, उनके परीक्षा का आयोजन पीएनपी के द्वारा कब किया जाएगा, इसके रिगार्डिंग इस वीडियो में हम लोग डिटेल में बात करेंगे। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नीरज और आप देख रहे हैं Career Bit यूट्यूब चैनल। अगर आप इस चैनल पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। उत्तर प्रदेश में कोरोना के बढ़ते मामलों को देखते हुए माननीय इलाहाबाद हाईकोर्ट में एक जनहित याचिका की सुनवाई के दौरान माननीय कोर्ट ने उत्तर प्रदेश सरकार को पाँच जिले जहाँ पर तेजी से कोरोना के मामले बढ़ रहे हैं, वहाँ पर संपूर्ण लॉकडाउन लगाने के लिए प्रदेश सरकार को सलाह दिया था, जिस पर प्रदेश सरकार के प्रवक्ता के द्वारा ये स्पष्ट कर दिया गया है कि प्रदेश की सरकार के द्वारा किसी भी शहर में लॉकडाउन नहीं लगाया जाएगा। उनके द्वारा जरूरी कदम उठाए जा रहे हैं कोरोना को कंट्रोल करने के संदर्भ में। उत्तर प्रदेश में दिनांक 15 मई 2021 तक सभी परीक्षाओं को पोस्टपोन कर दिया गया है और 15 मई के बाद फिर से समीक्षा हो करके वनडे एग्जाम्स और जो भी विश्वविद्यालय की परीक्षाएं होंगी या फिर यूपी बोर्ड की परीक्षाएं होंगी, उनको प्रस्तावित करने के लिए प्रदेश सरकार के द्वारा आदेश जारी कर दिया गया है। और अगर कोरोना के बढ़ते मामलों को देखा जाए और मेडिकल के जानकारों की अगर बातों को माना जाए तो जो इस समय कोरोना के मामले बढ़ रहे हैं वो पीक पर पहुंचने का समय मई के मिड का ही होगा, यानी कि 15 मई के आसपास जो अभी सेकेंड वेव आई हुई है वह अपने पीक पर होगा, यानी सबसे ज़्यादा केसेस होंगे। तो 15 मई तक हालांकि प्रदेश सरकार के द्वारा परीक्षाएं स्थगित की गई हैं यूपी बोर्ड की, उसके बाद समीक्षा की जाएगी। तो जाहिर सी बात है जब वो मामले उस समय पीक पर होंगे तो उसके बाद भी परीक्षाएँ आगे पोस्टपोन होंगी। तो जून में भी परीक्षाएं हो पाना थोड़ा मुश्किल दिख रहा है, जिस हिसाब से कोरोना के मामले लगातार तेजी से बढ़ रहे हैं। कुल मिलाकर के ये कहा जा सकता है कि भले ही 15 मई तक अभी परीक्षाएं स्थगित हो रही हैं, लेकिन भविष्य में और ज़्यादा स्थगित हो सकती हैं। तो आप सभी भी हज़ारों की संख्या में अभ्यर्थी हैं, तो उसी के अनुसार अपना प्री प्लान करके चलिए कि जैसे ही लॉकडाउन की स्थिति सामान्य होती है तो आप सभी पैरेलली पीएनपी पर दबाव बनाते रहिए, ताकि जैसे ही सभी कुछ सामान्य हो तुरंत आपकी परीक्षाएं कंडक्ट करा ली जाए। अन्यथा की कंडीशन में अगर यूपी बोर्ड की तिथि की घोषणा हो गई तो फिर पीएनपी ये बहाना लेकर के बैठ जाएगी कि हमारे पास एग्जाम सेंटर्स नहीं है। तो अभी आप पैरेलली दबाव बनाते रहें, क्योंकि तृतीय सेमेस्टर में PROMOTE सभी समस्याओं का हल नहीं हो सकता है। भले ही आज PROMOTE होने पर आप सभी अभ्यर्थी एक राहत महसूस जरूर करेंगे, लेकिन आप लोग का बहुत नुकसान हो रहा है इससे। बिना परीक्षा, बिना आपकी काबिलियत को जांचे अगर आप PROMOTE किए जा रहे हैं तो ये आपके लिए ठीक नहीं है। और इससे खासा नुकसान उन अभ्यर्थियों को भी होगा जो कि बैक पेपर में सम्मिलित होने वाले हैं, क्योंकि अगर तृतीय सेमेस्टर PROMOTE हुआ और चतुर्थ सेमेस्टर के लिए काफ़ी लंबा वक्त फिर पीएनपी ले लेगी, तो अगर तृतीय सेमेस्टर की परीक्षाएं नहीं होती हैं तो बैक पेपर के भी एग्जाम पीएनपी नहीं कंडक्ट कराएगी और चतुर्थ सेमेस्टर के साथ ही उनको प्रस्तावित कर सकती है। तो आप सभी इस बात के लिए पीएनपी पर दबाव बनाइए कि जल्द से जल्द परीक्षा तिथि की घोषणा पर विचार करें। जैसे ही हालात सामान्य होते हैं, बिना यूपी बोर्ड की परीक्षाएं या फिर अन्य तिथियों की परीक्षाओं का वेट किए जल्द से जल्द उनके द्वारा तिथि की घोषणा की जाए, ताकि जो भी अभ्यर्थी बैक पेपर से संबंधित हैं वो किसी बैच के एग्जाम के भरोसे ना बैठे। भले ही तृतीय सेमेस्टर के साथ आप कुछ भी करिए, PROMOTE करिए या फिर उनकी परीक्षाएं लीजिए, लेकिन जो पहले से बैक पेपर से संबंधित अभ्यर्थी हैं उनके भविष्य के साथ खिलवाड़ नहीं होना चाहिए। दोस्तों, आप लोग की क्या राय है कमेंट करके जरूर बताइएगा और ऐसे ही महत्वपूर्ण अपडेट्स के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।